हाय ऑल, ये हमारी हार्वेस्टेड वाली हल्दी है। तो ये वीडियो हमने बनाया है बताने के लिए कि कैसे इसको आपको ट्रीट करना है और कैसे इसको पाउडर में कन्वर्ट करना है। ये थोड़ा सा एक लॉन्ग प्रोसीजर होता है इसका क्लीनिंग। वैसे हमने सॉइल को पूरा ड्राई किया था, उसके बाद हमने हार्वेस्ट किया था, तो ज़्यादा सॉइल के साथ चिपकी नहीं है, थोड़ी भुरभुरी है, लेकिन फिर भी इसको क्लीनिंग करने में हमें बहुत टाइम लगेगा। तो सबसे पहले हम इनकी रूट्स को अलग करते हैं और इनको फिंगर्स को अलग करते हैं। पूरी रूट्स एक बार में तो अलग नहीं होंगी, तो थोड़ी रूट्स अभी हम प्रून करेंगे, थोड़ी वॉशिंग के टाइम पे कर देंगे और थोड़ी बॉयल करने के बाद जब हम उनको क्लियर करेंगे तब करेंगे। तो ये सब कैसे करना है आप वीडियो में देखते रहिए। मिट्टी को इससे अलग होने के लिए दो तीन घंटे अगर सोख करके रखें तो थोड़ा अच्छा रहता है, क्लीनिंग में थोड़ा सा इजी हो जाता है। तो दो तीन घंटे हम इसको टब में सोख करके रखेंगे, उसके बाद चार पांच पानी से वॉश करेंगे और उसके बाद जैसे जैसे स्टेप्स होते रहेंगे आप वीडियो देखते रहिए, हम उसके साथ ही आपको पूरा प्रोसीजर दिखाते रहेंगे। ये देखें, ये जो ब्लैक कलर का हल्का सा सॉफ्ट सा दिख रहा है, ये ओरिजिनल राइजोम है जो हमने सो किया था, और जो मेरा राइट हैंड में है वो हमारा हार्वेस्टेड राइजोम है। तो देखिए डिफरेंस क्लियरली आपको दिख रहा है कि कितना छोटा छोटा राइजोम्स हमने सो किया था, और जो बंच होता है वो काफ़ी बड़ा सारा होता है। एक प्लांट के नीचे बहुत बड़ा सारा छोटे से एक राइजोम से बंच निकलता है, उसमें करीब करीब आठ दस सात आठ ऐसे मोटे मोटे फिंगर्स होते हैं। तो आप यही फिंगर को फिर नेक्स्ट ईयर के लिए आप सेव करें। एक महीना इनको पेपर में लपेट के अच्छे से आप किसी प्लेस में रख दें, पानी वानी कुछ मत लगाएं उसमें, सिर्फ पेपर में कवर करके उसको अच्छे से रख दे तो उसमें स्प्राउटिंग हो जाएगी। फिर आप मार्च अप्रैल में इन तीनों में से किसी मंथ में फिर से इनको सो कर दीजिए, तो आपको मार्केट से भी राइजोम्स ख़रीदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आपके अपने ही राइजोम से फिर नेक्स्ट ईयर आप बहुत सारा हल्दी हार्वेस्ट कर पाएंगे। हमने दो घंटे राइजोम्स को बड़े टब में सोक करके रखा, उसके बाद चार बाल्टी पानी कम से कम लगा उसको वॉश करने में। कितना मैसी हो गया है, तो चार बाल्टी पानी से हमने इसको वॉश किया। आप देखें ये राइजोम्स बिल्कुल क्लियरली आपको दिख रहे होंगे, कितने सुंदर लग रहे हैं, कितना अच्छा फ्रेश turmeric का कलर देखिए। मेरे पूरे टेरेस में इतनी अच्छी खुशबू हो गई है फ्रेश turmeric की कि ये एक्सपीरियंस ही बिल्कुल अलग है। मुझे वज़न करना याद नहीं रहा, बट देखिए ये जो फ्रूट कैरेट है ये अप्रॉक्स हाफ भर गया है हार्वेस्टेड turmeric से। तो अभी भी ये turmeric में बहुत रूट्स वगैरह हैं जिनको हम बॉईल करेंगे, उसके बाद उसको कट करके हटाएंगे, और थोड़ा जो है वो ड्राइंग के टाइम पे भी हल्का हल्का सा सूख के हटते रहेगा।
हमने ये टोपिए में इसको बॉईल कर रहे हैं, देखिए, क्योंकि turmeric ज़्यादा है, एक बार में इतना बॉईल नहीं होगा। तो कुछ हमने गैस स्टोव पे रखा है, कुछ इंडक्शन भी रखा है और कुछ अभी कैरेट में है। तो जो इंडक्शन वाला है उसमें अप्रॉक्स ट्वेंटी मिनट्स लग गया बॉइलिंग में, और जो गैस स्टोव वाला है वो फिफ्टीन मिनट्स में बॉईल हो गया था। बहुत ज़्यादा आपको बॉईल नहीं करना है, दस पंद्रह मिनट पंद्रह मिनट अप्रॉक्स में, बहुत सॉफ्ट भी नहीं, बहुत हार्ड भी नहीं, तो वो टाइमिंग आपको सही रहेगा बिल्कुल। इंडक्शन में अगर आप कर रहे हो तो ट्वेंटी मिनट्स तो लगेगा ही। इसमें देखिए क्लियरली देख पा रहे होंगे बहुत रूट्स है, तो वो धीरे धीरे करके ग्रेजुअली क्लीन होगी। उनको हम बैचेस में बॉईल कर रहे हैं। बैचेस में बॉईल करके उसको अच्छे से स्टेन करके फिर उसको हम लोग पीसेस में कट कर लेंगे, क्योंकि जो बड़े फिंगर है उनको एज इट इज़ अगर ड्राई करेंगे तो ड्राइंग में बहुत टाइम लगेगा। तो हम इनको अच्छे से क्लीन करेंगे, पीसेस में कट करेंगे और उसके बाद हम उनको टेरेस पे ड्राई करेंगे। जो भी कट करने के बाद जो हमारा turmeric का लेफ्ट ओवर बचेगा उसको हम एज फर्टिलाइज़र अपने प्लांट्स में यूज़ कर लेंगे। तो देखिए हम किस तरह से इसको कट कर रहे हैं, कितना ब्यूटीफुल कलर आपको दिख रहा होगा turmeric का। अभी ये आधी turmeric है, अभी और turmeric है जो किचन में बॉयल हो रही है। तो बहुत टाइम टेकिंग जो प्रोसीजर है, करीब करीब दो दिन पूरा इसका हार्वेस्टिंग और इसका ट्रीटमेंट में निकल गया। थोड़ा सा टायरिंग काम है, बट ये बहुत अच्छा एक्सपीरियंस है, प्लीज़ ट्राई करें। Turmeric को क्लीन करके बॉयल करके छोटे छोटे पीसेस में करके हमने इसको टेरेस पे सन ड्राई होने के लिए रख दिया है। क्योंकि हमने इसको कट किया है तो इसका ड्राइंग प्रोसीजर थोड़ा फास्ट हो जाएगा, ये थोड़े से जल्दी ड्राई हो जाएगा। थोड़े बहुत जो लेफ़्ट ओवर जो रूट्स वगैरह हैं इसमें वो ड्राइंग के बाद अपने आप ही अलग होते रहेंगे। तो अब ज़्यादा कुछ इसमें काम नहीं है, सिर्फ ड्राई होने के बाद आप इसको अच्छे से ग्राइंड करके आप स्टोर करके रख दें। हल्दी ज़रूर उगाएं, बहुत अच्छा एक्सपीरियंस है। हल्दी में कुछ भी वेस्ट नहीं होता। इसके जो ड्राई लीव्स हैं, जो रूट्स है और जो रूट्स के नीचे छोटे छोटे ट्यूबर जैसे हैं, सब कुछ काम आता है। एक बहुत अच्छा ये पेस्टिसाइड भी है और बहुत अच्छा फर्टिलाइज़र भी है। इसको आप अपने हर प्लांट में जो इसका लेफ्ट ओवर है उसको सॉइल मिक्स में आप यूज़ करें। तो हल्दी हर तरह से काम आती है। उगाएं, अपने ऑर्गेनिक तरीके से उगाएं तो आपको बहुत मज़ा आएगा। अगर आपको हमारा पूरा जो turmeric का जो ये सीरीज़ था आपको कैसा लगा, अच्छा लगा तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। हैप्पी खेती, बाय।